हेलो friends, नमस्ते, स्वागत करती हूँ आप सबका मेरे चैनल पे। ये मैं आज लेके आई हूँ आप सबके लिए एक मटन की रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है और उसको घर पे बनाना है, कैसे बनाना है बगैर चीज़ों का, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट। तो आइए चलिए चलते हैं शर्मी के किचन में देखने के लिए कैसे बनाना है। आज मैं बनाने वाली हूँ चंपारण का मटन और इसके लिए मैंने प्याज ले लिया, टमाटर ले लिया, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक, ये सूखे मसाले घर में आपके पास जो भी है, मीट मसाला, दालचीनी, लौंग, सरसों का तेल, हल्दी, धनिया पाउडर, देगी मिर्च। ये देखिए मटन मेरा आधा किलो के हिसाब से है और इसको मैंने बहुत अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। ये देखिए आपके सामने आ गया। अब हम चलते हैं मसाला लग बनाने के लिए। मैंने सरसों का तेल इसमें डाल दिया आधा कप के बराबर। अब मैं इसमें मटन डाल रही हूँ। ये मैंने सब मटन इसमें डाल दिया है। अब मैं इसमें जो कटा हुआ मेरा प्याज था, दो बड़े प्याज मैंने काटे थे इसमें, ऐसे लंबा लंबा मैंने काट लिया और ये धीरे धीरे प्याज डाल दी। मिर्ची भी मेरे आपके टेस्ट के हिसाब से मैंने थोड़ा तीखा ही बनाया है। ये दो इंच के बराबर अदरक है और ये मेरा दो टमाटर है। और ये अब मैं मसाले सारे डाल रही हूँ, हल्दी, धनिया पाउडर, जो भी है आपके पास मसाला। किचन किंग भी डाल सकते हैं, मीट मसाला भी डाल सकते हैं। मेरा मीट मसाला है, धनिया पाउडर सब मैंने थोड़ा थोड़ा ही डाला है। और ये तीखा लाल है। ये देखिए तैयारी कर रहे हैं हम लोग cooker में Champaran Mutton. ये अब सब मैं जितने भी खड़े हर्ब्स हैं वो डाल रही हूँ इसमें। ये देखिए मैंने डाल दिया। अब ये कसूरी मेथी थोड़ा सा मैंने यूज़ किया है। और अगर आपके पास हांडी नहीं है, मिट्टी का बर्तन नहीं है, फिर भी आप वो टेस्ट बना सकते हैं cooker में। तो अब टेस्ट के हिसाब से मैंने नमक इसमें डाल दिया है friends, ये देखिए। और अगर आप लोग नए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिए, प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइए मुझे और बेल आइकन भी दबाइए ताकि मेरे जितने भी लेटेस्ट वीडियो हैं वो आप तक पहुंच सके। अब मैं इसको बहुत हाथ से अच्छे से मसल मसल के और इसको वो कर रही हूँ, मिक्स कर रही हूँ ताकि जो मटन में मसाला जो है एकदम से लिपट जाए। और इसको कस कस के मसलने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, प्याज के पूरे लच्छे खुल जाते हैं। अब इसमें मैंने एक साबुत लहसुन धो के डाल दिया है। अब हम इसकी तैयारी कर रहे हैं दम पे लगाने की। जो हांडी में लोग लगाते हैं वो मैं हम cooker में लगाएंगे। और ये देखिए मैंने चारों तरफ से इसमें आटा लगा दिया है। और अब इसमें मैं एक स्टील का थोड़ा सा पानी डाली हूँ मैं, आधा कप एक कप के बराबर, क्योंकि प्याज टमाटर ये सब भी पानी छोड़ेगा। अब ये मैं एक सील पैक कर दी हूँ प्लेट डाल के। अब ये मैं गैस पे इसको चढ़ा दूँगी।
और स्लो आंच पे इसको मैं आधा घंटा दम पे ही पकाऊंगी। ये देखिए आधा घंटा हो गया है और ये देखिए दम पे मेरा मटन जो है हो गया है। और ये देखिए अंदर का लुक, और इतनी अच्छी खुशबू आ रही है कि मैं आपको बता नहीं सकती। ये देखिए हमारा चंपारण का मटन तैयार है घर पे बगैर मिट्टी के बर्तन के। देखिए कितना अच्छा बन गया है, एकदम दम पे बना है और इसकी खुशबू इतनी अच्छी आ रही है कि मैं आपको बता नहीं सकती। ये देखिए इसका लुक देखिए कितना अच्छा आया है। अब मैं इसको सर्व करने वाली हूँ। हम इसको खाने वाले हैं ब्रेड के साथ और लच्छा परांठे के साथ। आप किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। ये देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है, टेस्टी लग रहा है। ये देखिए friends, हमारा बन के तैयार है चंपारण का मटन। अब मैं इसको प्लेट में थोड़ा सा सर्व करूँगी। और इतना यकीन मानिए इतना मतलब अच्छा बना है, एक एक मसाला इसमें इतना अच्छी तरह से रच गया है जो दम पे पका है, तो मैं आपको बता नहीं सकती। वाकई टेस्ट इसका लाजवाब है और घर पे सब उंगलियां चाटते रह जाएंगे, मांग मांग के खाएंगे कि फिर से बनाओ फिर से बनाओ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई रेसिपी के साथ। Till then bye, take care.